नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है केंद्री के क्रिशी कानूनों के खिलाफ किसानों के आंदोलन के बीच अकाली दल ने पियम मोदी से इन कानूनों को रद करने के अपिल की है शिरोमणी अकाली दल के नेता और पंचाब के पूर्व उपमुख्य मंत्री सुबीर सिंग बादलने शेनिवार को कहा कि पियम मोदी को देश की आवाज सुनने चाहिए और क्रिशी कानूनों को रद करना चाहिए समचार एजनसी एनाई के मताबिक अकाली नेता सुबीर सिंग बादलने कहा कि मैं प्रधान मंत्री मोदी जी को कहना चाहूंगा कि देश की आवाज देश के किसानों की बात सुनने चाहिए और जल्द ही ये तीन कानूनों को रद करना चाहिए सब्सक्राइब करना चाहिए वहीं अकाली दल की निता और पूर्व केंद्री ये मंत्री हर सिम्रत का और बादल ने कहा कि पंजाब के सियम अमरिंदर सिंग का फर्ज बनता है कि वो दिल्ली जाकर बेकसूर नौजवानों को बाहर निकालें और उनके खिलाफ हुए केसो को बंद करें जिससे दो सो तीन सो नौजवानों की जिन्दगी खराप न हो 26 जनवरी से उन नौजवानों को बंद करके रखा है लाल किले के थाने पर एक भी F.I.R. हुई है एक एक बेकसूर नौजवान नौजवानों बार कड़न होना दे खिलाफ जेड़े केस का होना केसा नौजवानों बंद करन तेना दो तेन सो मुंडिया दी जिन्दगी खराब न होए पुछना चांदियां की लाल के लेदे एपिसोड चे लाल के लेदे थाने वेच एक भी F.I.R. होई है एक अपने नौजवान बेकसूरा नौपाड़के ओना नौजवानों बिना किसे तर कोई F.I.R. किते बिना इनना दिन्दा रख्या हो या ते पंजाब सरकार जिता फा कर रहे ने पैसे शर्याम लुट कर रहे ने अपने फार्म हां उस तो बहार निकलन ते लोका दी तकलीफा दे ओदे नाल जाके ओना दे वास्ते हल करन लेए अपना कम करना नौजवान किसी सरकार के बारे कुछ ने गवर्मन्ट आफ इंडिया को बिलकुल गलत फहिमी है द आपको बता दे कि एंडिये में बिजेपी के पुरानी सहयोगी रही शिरोमणी अकारी दल ने क्रिशी कारूनों को लेकर गडबंधन से नाता तोड़ लिया था साथी केंद्रिये मंत्री रही हरसिम्रत कौरबादल ने मंत्री पद से इस्तिफात दे दिया था फिलहाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिया बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ